बिस्मिल्लाइर रख्मानिर रहीम, dear students, अपनी इस वीडियो में हम if structure को use करते हुए, simple if statement को use करते हुए एक program लिखेंगे, तो इस program को लिखने के लिए मैंने dev c++ open किया हुए, मैं एक source file को select करता हूँ, और मैं यहाँ पर सबसे पहले include करता हूँ अपनी जो required files हैं, आपको मालूम ही होगा कि हमें stdio.header file include करनी है लाजमी, उसके बाद हमें include करनी है konio.header file, उसके बाद wide main और यहाँ से अब हमारा program actually start होगा, तो मैं यहाँ पर एक variable declare करता हूँ, वही program जो बने लिखा था, मैं उसे यहाँ पर आपको demonstrator करे लिखाता हूँ, int a, और let's say कि हम इसको थोड़ा सा complex भी कर लेते हैं, हम input ले लेते हैं user input के तौर पर कोई value देगा, तुम कहते हैं कि एक variable है a, और हम यहाँ पर सबसे पहले एक message print करवाएंगे, printf, please enter a value और backslash n डाल देते हैं इसके साथ, ताकि new line पर input लेने के लिए हम इसे, जो है वो cursor आजए, scanf करते हम इसे, और scanf में हम सबसे पहले format specified देंगे, इसका d, और उसके बाद, comma, ampersand का sign हमारा जो है वो, syntax का इस है, और इसके बाद उस variable का name हम दे रहेते हैं a, अब user के dv value a में store हो जाएगी, अब यहाँ पर मैं if statement का इस्तेमाल करूँगा, if a is greater than or equal to 10, तो फिर क्या होना चाहिए, print करवा दो, printf, the value is greater than 10, okay, लीजिए, हमारा program complete हो गया, अब हम इसे save करते हैं सबसे पहले, और मैं इसे save करूँगा, c source file, c++ file के जाएगा, c source file के तौर पे, तो मैंने c source file जो है वो, desktop पे मैं select कर लेता हूँ, या किसी और location के उपर हम this PC में जाके, let's say के हम कहते हैं कि हमारे पास documents में या save हो जाएजी, और simple if इसका नाम रहेते हैं, कोई भी नाम हम दे सकते हैं, तो मैं इसको if program, मैं इसे save किया, save करने के बाद हम इसे compile करते हैं, और compile and run कठा भी कर सकते हैं, लेकिन मैं पहले से compile करता हूँ, ताकि अगर कोई error हो तो सामने आजाए, और आप देख रहे हैं कि किसी किसम को कोई warning, कोई error नहीं आया, अब मैं इसे run करता हूँ program को, तो देखिए, please enter value, अब मैं यहाँ पर जान बूच के 8 enter करता हूँ, मैंने 8 enter किया और फिर enter प्रेस किया, आप देखिए कि यहाँ पर हमारे पास कोई message यहाँ पर display नहीं हो रहा, और उसकी वज़ा बड़ी clear है क्योंकि मैंने जो input दिया है value के तौर पर वो 10 से कम है, 10 से कम होने की वैसे यह condition false हो गई, condition false हो गई तो यह message print नहीं हुआ, okay मैं इसे दुबारा से run करता हूँ, और अब की बार मैं जो input इसे दूँगा, मैं 25 देता हूँ, और देखिए the value is greater than 10, यह statement आप देखिए,